बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार, जय हिंद साथियों। मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं Indian Polity की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज में। आज साथियों हम प्रस्तावना के जो मूल तत्व है उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। इससे पहले साथियों आशा करता हूं आपने भारतीय संविधान से संबंधित इससे पहले का जो वीडियो है आपने जरूर देखा होगा। अब साथियों आपको Indian Polity से संबंधित किसी भी प्रकार का स्टडी मटेरियल चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ें और वहां पर साथियों आपको भारतीय संविधान से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। आज साथियों हम जानकारी लेने वाले हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी रहेगी आप सभी के लिए। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो साथियों भारतीय संविधान से संबंधित ये जो स्टडी मटेरियल हम आपको दे रहे हैं ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। सबसे पहले साथियों आप कमेंट बॉक्स में ये लिखिए कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। उसके बाद में साथियों आपको इस प्रकार का स्टडी मटेरियल पी डी एफ के रूप में मिल जाएगा। अब साथियों सबसे पहले आपको अगर ये जितनी भी पुस्तकें देख पा रहे हो आप, इनमें से किसी भी पुस्तक का पी डी एफ चाहिए तो आप कमेंट जरूर कर दें। और ये तो चल रही है साथियों polity की क्लास, और इससे पहले साथियों अगर आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इससे संबंधित भी स्टडी मटेरियल चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और आज साथियों हम भारतीय राजव्यवस्था यानी Indian Polity, जितने भी एग्जाम में भारतीय संविधान से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। आज साथियों हम भारतीय संविधान से संबंधित जो जानकारी लेने वाले हैं वो है प्रस्तावना के मूल तत्व। अब साथियों प्रस्तावना के मूल तत्व और इसमें वो टॉपिक शामिल किया गया है जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो गया। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना या कहें उद्देशिका, इसके चार मूल तत्व देखने को मिलते हैं। अब साथियों चार मूल तत्व कौन कौन से हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो साथियों यहाँ पर है संविधान के अधिकार का स्रोत। अब संविधान के अधिकार का स्रोत क्या है, तो प्रस्तावना ये कहती है हमें कि संविधान की शक्ति का स्रोत भारत के लोग है। इसलिए साथियों भारत की जो उद्देशिका है, भारत के संविधान की उद्देशिका, उसमें सबसे पहले एक ही बात लिखी हुई है कि हम भारत के लोग, यानी साथियों संविधान की जितनी भी शक्ति है वो हम भारतीयों में निवास करती है, यानी मूल शक्ति का स्रोत हम भारतीय हैं, यानी हम सभी लोग जो भारत में निवास करते हैं और जो इनके पास में भारतीय नागरिकता है वो सभी इस संविधान के प्रमुख स्रोत है। ये साथियों आप देखिए यहाँ पर पॉइंट नंबर एक पे सबसे पहले लिखा है कि हम भारत के लोग। उसके बाद में साथियों सेकंड नंबर है भारत की प्रकृति।
अब साथियों भारत की प्रकृति में है, प्रस्तावना के अनुसार भारत एक संप्रभु और उसके बाद है साथियों यहाँ पर समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतांत्रिक व गणतांत्रिक राज व्यवस्था वाला देश है। अब साथियों यहाँ पर क्या कहा गया है कि भारत प्रस्तावना के अनुसार भारत की प्रकृति कैसी है। नंबर एक, संप्रभु राष्ट्र है भारत। इस पर किसी भी बाहरी राष्ट्र का, किसी भी बाहरी संगठन का, किसी भी बाहरी ऑर्गेनाइजेशन का कोई दबाव नहीं है। संप्रभु है यानी स्वयं अपना डिसीजन भारत ले सकता है। यानी भारत में कोई भी निर्णय अगर भारत की संसद लेती है तो उसको किसी भी हायर अथॉरिटी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हायर अथॉरिटी यहाँ पर सबसे पहले हमारा संविधान है। यानी जैसे मान लो साथियों, अंग्रेजों ने जब शासन किया तो कोई भी एक अधिनियम आता था तो सबसे पहले ब्रिटेन में पास होता था, उसके बाद में यहाँ पर लागू होने के लिए भी कुछ परमिशन वगैरह वहाँ से लेनी पड़ती थी। लेकिन संप्रभु का मतलब ऐसा है कि वो अपना निर्णय लेने में सक्षम है और वो कोई भी निर्णय ले सकता है अपनी स्वेच्छा से, और उसको कोई भी बाहरी शक्ति या बाहरी राष्ट्र प्रभावित नहीं कर सकता। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतांत्रिक व गणतांत्रिक राज व्यवस्था वाला भारत देश है। और उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे नंबर तीन जो पॉइंट है हमारा बिंदु, उसमें लिखा है संविधान के उद्देश्य। अब साथियों संविधान का उद्देश्य क्या है वो हम देख लेते हैं। तो उद्देश्य में साथियों प्रस्तावना में वे उद्देश्य दिए गए हैं, कौन से हैं जिन्हें संविधान स्थापित करना चाहता है और आगे भी बढ़ाना चाहता है। यानी उद्देश्य का मतलब यही है कि उद्देश्य वो ही शामिल किए गए हैं, स्थापित किए गए हैं जो अभी भी चल रहे हैं और आगे भी चलते रहेंगे। और उसके बाद में साथियों यहाँ पर आप देखेंगे इस प्रस्तावना के अनुसार न्याय, स्वतंत्रता, समानता और उसके बाद में साथियों यहाँ पर आपका बंधुत्व और संविधान के मूल उद्देश्य है। मूल उद्देश्य के अंदर सबसे महत्वपूर्ण चीज है साथियों न्याय। अब साथियों न्याय, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, धार्मिक प्रकार का जितने भी प्रकार के न्याय होते हैं उन सभी प्रकार के न्याय संविधान का मुख्य उद्देश्य है कि भारत के प्रत्येक नागरिक को, चाहे वो किसी भी स्थिति में किसी भी जगह रह रहा हो, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, सभी को न्याय बराबर मिलना चाहिए। ये सबसे पहला और मुख्य उद्देश्य है।
क्योंकि साथियों एग्जाम में आपसे चार पांच पॉइंट दे दिए जाएंगे, पूछेंगे कि संविधान का उद्देश्य क्या है। और चलो आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा, आपको इंटरव्यू में किसी ने पूछ लिया कि आप संविधान के उद्देश्य के बारे में क्या जानते हैं, क्या उद्देश्य है संविधान का, तो उस समय आप इस प्रकार के बता सकते हो कि प्रस्तावना में इस प्रकार का उल्लेख किया गया है कि भारतीय संविधान में न्याय, सबसे पहला काम क्या है, न्याय, और उसके बाद में स्वतंत्रता, यानी आपको स्वतंत्रता भी दी गई है, ये उद्देश्य है। उसके बाद में समता है, बंधुत्व है, संविधान के ये मूल उद्देश्य है और इनके बारे में आप विस्तार से आगे एक्सप्लेन समझेंगे। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे संविधान अंगीकरण की तिथि, यानी संविधान कब स्वीकार किया गया था। और कभी कभी क्या है, जो वन डे एग्जाम होते हैं उसमें पूछ लेते हैं कि लागू कब हुआ, तो आप सबको पता है छब्बीस जनवरी हम मनाते हैं, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारे देश का संविधान लागू हो गया था। लेकिन साथियों बनकर तैयार कब हुआ, वो हुआ था आपका छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो संविधान अंगीकरण की तिथि देख लेते हैं साथियों। प्रस्तावना में संविधान लागू होने की तिथि का भी उल्लेख किया गया है, जो कि साथियों आप यहाँ पर देखेंगे, ये रहा आपके यहाँ पर प्रस्तावना में। तो जो क्या है साथियों, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगी अंकित किया गया या फिर अंगीकृत स्वीकार किया गया। तो साथियों प्रस्तावना से संबंधित अगर एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता तो गलत आपका नहीं होना चाहिए। अब साथियों प्रस्तावना का महत्व देख लेते हैं, क्योंकि महत्व हमें भी पता होना चाहिए, एग्जाम की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और संविधान का सबसे महत्वपूर्ण भाग है प्रस्तावना। आपको प्रस्तावना अगर एक बार अच्छे से समझ में आ गई तो संविधान की पूरी पृष्ठभूमि आप समझ जाएंगे। तो यहाँ पर साथियों उच्चतम न्यायालय ने कई ऐसे फैसले सुनाए हैं। कौन कौन से फैसले हैं जो कि साथियों प्रस्तावना के महत्व को और ज्यादा उपयोगी बना देता है या उसकी उपयोगिता को दिखाता है। प्रस्तावना तीन उद्देश्यों को पूरा करती है। अब साथियों सबसे पहला उद्देश्य मैंने आपको यहाँ पर बताया था और आप भी साथियों इनको अच्छे से समझिए। यहाँ पर साथियों जो प्रमुख स्रोत है उसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो प्रस्तावना के उद्देश्य, संविधान के उद्देश्य क्या है, प्रस्तावना के अनुसार वो पूरी जानकारी आपको पी डी एफ के रूप में मिल जाएगी रिवीजन करने के लिए। तो साथियों यहाँ पर है, ये उस स्रोत की ओर इशारा करता है जिससे संविधान अपनी शक्ति को प्राप्त करता है, यानी उसको ग्रहण करता है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है। उसके बाद में साथियों ये संविधान द्वारा निर्मित उद्देश्य, जितने भी उद्देश्य उन सब के सामने रखता है उनको। उसके बाद में साथियों संविधान की स्वीकृति की तिथि जो है उसमें संविधान के कुछ प्रावधानों की व्याख्या के महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अब साथियों हम देख लेते हैं प्रस्तावना की व्याख्या से संबंधित क्या क्या मत दिए गए हैं, तो उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। सबसे पहले साथियों यहाँ पर प्रस्तावना का उपयोग मौलिक अधिकार जितने भी है उन अधिकारों की सीमाओं के निर्धारण के लिए, जैसा कि साथियों आपने देखा केशवानंद जो भारती जी है उनसे संबंधित एक मामला आया था, तो केशवानंद भारती बला बनाम है साथियों केरल राज्य में, तथा नीति निर्देशक तत्वों के निर्धारण के लिए एक्सेल वियर बनाम भारतीय संघ में किया जा सकता है। तो ये साथियों आपके लिए केशवानंद भारती मामला जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। केशवानंद भारती कौन थे साथियों? ये एक मठ जो हिंदू धर्म का मठ था उसके महंत थे और इससे संबंधित आगे हम कुछ और जानकारी लेते हैं साथियों। तो वे संवैधानिक प्रावधान जो भारत को एक संप्रभु, समाजवादी और पंथ निरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणराज्य घोषित करते हैं की व्याख्या के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है। ये संशोधन की शक्ति पर भी लगाम लगाता है। प्रस्तावना में दिए गए उद्देश्य संविधान के मूल ढांचे को घोषित करते हैं। अब साथियों आपको बात बताता हूं सबसे पहले कि जो मूल उद्देश्य प्रस्तावना में दिया गया है उद्देश्य है, तो ये क्या है साथियों, संविधान की जो मूल आत्मा है, मूल जो ढांचा है वो साथियों यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। यानी संविधान का अगर आत्मा कहा जाए तो साथियों ये क्या है, उद्देश्य का है। अब कहीं कहीं आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगा किसी किसी पुस्तक में कि संविधान की ये आत्मा है वो मूल उद्देश्य, ये अपनी प्रस्तावना न होकर क्या है, फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार है। अब साथियों इससे भी ज्यादा मैं आपको बताता हूँ, ये जो उद्देश्य का है इसमें मौलिक अधिकार जिसमें फंडामेंटल राइट आपके और नीति निर्देशक तत्व या सारी जानकारी जो होनी चाहिए वो आपको इसमें मिल जाएगी। इसलिए इसे हम प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहते हैं। तो साथियों यहाँ पर साथियों आपने देख लिया कि संविधान के जो मूल ढांचा है उसको भी घोषित करते हैं क्या, जो प्रस्तावना में दिए गए उद्देश्य है। अब साथियों कमेंट करके आप बता सकते हो कि उद्देश्य जो प्रस्तावना में लिखित है या वर्णित है कौन कौन से उद्देश्य हैं, उनका आप कमेंट करके जरूर लिख दीजिए। आपका हो जाएगा रिवीजन और हमें भी लगेगा कि हमारे जितने भी भाई बहन जो वीडियो देख रहे हैं वो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और वो हम जो क्वेश्चन पूछते हैं उसका रिप्लाई भी कर रहे हैं। तो उससे क्या है ना साथियों, थोड़ा अंदर से ऐसा नहीं लगता है कि हम बस वीडियो बना के डाल रहे हैं, हमारी फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं, और आप भी ऐसा नहीं है कि अपनी फॉर्मेलिटी पूरी, ऐसा बिल्कुल नहीं है साथियों। शिक्षा को ग्रहण करने के लिए आपको एक जागरूक होने के साथ साथ आपको नियमित और नियमित के साथ साथ क्या है साथियों, निरंतरता बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो साथियों केशवानंद भारती वाद में इस प्रश्न पर विचार किया गया। कौन सा प्रश्न था?
इसमें साथियों संविधान अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत यानी तीन सौ अड़सठ के तहत प्रस्तावना में संशोधन कर सकती है, जिसके बाद न्यायालय ने ये फैसला सुनाया कि प्रस्तावना संविधान के मूलभूत तत्वों को समाहित करती है। अब साथियों होता क्या है, जो सुप्रीम कोर्ट है, सर्वोच्च न्यायालय जो है भारत का, उसने क्या किया साथियों, प्रस्तावना को लेकर अपने मत अलग अलग समय पर अलग अलग तरीके के दिए, इसलिए प्रस्तावना से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। प्रस्तावना संविधान के भाग के रूप में साथियों हम देख लेते हैं। तो केशवानंद भारती मामला कब का है साथियों, कमेंट करके जरूर लिखिए। इसलिए साथियों संविधान के संशोधन के जो अधिकार है उन अधिकार का इस प्रकार प्रयोग न किया जाए कि मूल ढांचे को हानि पहुंचे। यानी साथियों आप संशोधन चाहे किसी भी प्रकार का करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसकी जो मूल आत्मा है, मूल ढांचा है, उसमें किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। ये कहता है हमारा प्रस्तावना, जिसमें इस प्रकार का प्रावधान किया गया। प्रस्तावना में भारत को एक संप्रभु प्रजातांत्रिक गणराज्य घोषित किया गया है और संशोधन की शक्ति का इस प्रकार प्रयोग न किया जाए कि भारत संप्रभु प्रजातांत्रिक गणराज्य ही न रहे। यानी साथियों भारत को जैसे मान लो यहाँ पर तो बोल दिया हमने कि संप्रभु प्रजातांत्रिक और गणराज्य है, और कल को जाकर के एक धार्मिक राष्ट्र जैसे पाकिस्तान है या फिर अलग अलग जैसे होता है उस तरीके से अगर किया जाए तो ऐसा करने से क्या होगा, हमारे संविधान की मूल आत्मा या फिर जो ढांचा है, संवैधानिक ढांचा, उसमें किसी भी प्रकार का कोई मतलब बदलाव नहीं होना चाहिए। जो प्रस्तावना में किया है उसी के अनुसार हमें चलना होगा। हम अपनी तरफ से किसी भी प्रकार का निर्णय हम अर्थात यहाँ पर है साथियों सरकार से, वो सरकार इस प्रकार का निर्णय नहीं ले सकती जिससे संविधान की मूल आत्मा में परिवर्तन हो या मूल ढांचे में परिवर्तन हो। तो यहाँ पर साथियों आपको इसका पी डी एफ मिल जाएगा, भारत का संविधान और इसकी उद्देशिका को आप अच्छे से एक बार पढ़ लेना। सो साथियों यहाँ पर शासन के जो लक्ष्यों को घोषणा, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, ये है भारतीय संविधान के तीन प्रमुख अंग। अब साथियों तीन प्रमुख अंग पूछे जाएंगे तब राष्ट्रपति, तो यहाँ पर आप देखेंगे साथियों ये तीन तो अंग हो गए। और अब साथियों सदन अगर पूछा जाए, सदन कौन से, अब कार्यपालिका में साथियों आप देखेंगे राष्ट्रपति भी शामिल है।
तो अगर अंग पूछे जाए तो साथियों ये हो गए, और अगर सदन पूछे तो सिर्फ दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। इसके बारे में भी आपको हम जानकारी देंगे। सरकार के अंग साथियों व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका है। अब साथियों यहाँ पर सबसे पहले आप देखिए, प्रस्तावना में शासन के तीन अंगों का उल्लेख किया गया है, जो क्या है साथियों आप यहाँ पर देखेंगे तो विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के उद्देश्यों का या फिर इनके बारे में अच्छे से लिखा हुआ है। कहाँ पर? प्रस्तावना में। प्रस्तावना के अनुसार क्या है साथियों, भारतीय गणतंत्र के चार प्रमुख लक्ष्य बताए गए हैं। कौन कौन से हैं साथियों? यहाँ पर आपका न्याय, स्वतंत्रता और भ्रातृत्व और समानता, ये काफी महत्वपूर्ण है। चार लक्ष्य अगर पूछे जाएं आपसे एग्जाम में तो गलत नहीं होना चाहिए। भारतीय संविधान निर्माता जो कि साथियों आप देखेंगे कि इस बात को अच्छी तरह से जानते थे कि भारत है वो साथियों आर्थिक एवं सामाजिक स्वतंत्रता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता कुछ भी नहीं है। यानी भारतीयों के लिए या फिर दुनिया का कोई भी व्यक्ति हो, उनके लिए अगर आपको आर्थिक स्वतंत्रता दे दी जाए, सामाजिक स्वतंत्रता दे दी जाए और राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं दी जाए तो उस स्वतंत्रता का कोई महत्व नहीं होता है। तो साथियों इसलिए सभी प्रकार की जितनी भी स्वतंत्रताएं मैं आपको बता रहा हूं, इन सब से संबंधित आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो गलत नहीं होना चाहिए। तो स्वतंत्रता के बिना साथियों ये कुछ नहीं है, और इस कारण से उन्हें क्या है साथियों, समानता, स्वतंत्रता एवं भ्रातृत्व के आदर्श सिद्धांतों पर भारत के संविधान को आधार प्रदान किया है। तो ये साथियों आपके लिए महत्वपूर्ण है। अब साथियों प्रस्तावना में जो मौजूदा दर्शन है उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं, क्योंकि कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ लिए जाते हैं। संवैधानिक दर्शन का मतलब बोले तो साथियों क्या अर्थ होता है वो देख लेते हैं यहाँ पर कि संवैधानिक दर्शन का अर्थ उन आदेशों से है, कौन से आदेश और कौन सी नीतियां जो कि हम यहाँ पर देखेंगे, जिससे क्या होता है साथियों भारतीय संविधान अभिप्रेरित हुआ और जिन पर हमारी शासन प्रणाली और संविधान आधारित है। शासन प्रणाली किस पर आधारित है साथियों और संविधान किस पर आधारित है, उससे संबंधित यहाँ पर जानकारी दी गई है। हमारे देश के संविधान का मूल जो दर्शन है हमें संविधान की प्रस्तावना में मिल जाता है। उसके बाद में साथियों जिसे हम जो क्या कहते हैं साथियों, यहाँ पर के एम मुंशी ने क्या किया है, राजनीतिक कुंडली का नाम दिया गया है। अब साथियों जैसे हमारा जन्म होता है तो कोई जन्म कुंडली बनाता है, कोई कुछ बनवाता है। तो अब यहाँ पर साथियों अगर कुंडली की बात आती है तो ये जन्म कुंडली तो हमारी है। और बाकी साथियों संविधान की अगर जन्म कुंडली देखा जाए या फिर राजनीतिक कुंडली का नाम अगर पूछा जाए किसे कहा गया है, तो ये प्रस्तावना को कहा गया है। प्रस्तावना में पूरी जानकारी दी गई है संविधान से संबंधित। तो साथियों अब हम यहाँ पर देखते हैं प्रस्तावना में मौजूदा दर्शन, स्वतंत्रता एवं प्रभुता संपन्न। अब साथियों इससे संबंधित देख लेते हैं। सबसे पहले है प्रभुता संपन्न। तो यहाँ पर साथियों हम भारत के लोग, जो कि साथियों यहाँ पर उद्देशिका को आप अच्छे से, अगर आपने इससे पहले पी डी एफ डाउनलोड कर लिया है तो आप, मैं आशा करता हूँ ये पूरी जानकारी जो मैं आपको दे रहा हूँ वो पढ़ लिया होगा, रिवीजन कर लिया होगा। नहीं किया तो साथियों आप इसका पी डी एफ डाउनलोड करके रिवीजन जरूर कीजिए। तो यहाँ पर प्रभुता संपन्न से संबंधित आगे जानकारी लेते हैं साथियों। हम भारत के लोग भारत को एक अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। उसके बाद में साथियों ये शब्द भारत के लोगों की सर्वोच्च प्रभुता की घोषणा करते हैं, ठीक है। उसके बाद में साथियों और इस बात की ओर संकेत करते हैं, कौन सी बात की ओर, कि संविधान का आधार उन लोगों का प्राधिकार है। कौन से लोगों का? जो भारतीय हैं, जिनके पास में भारत की नागरिकता है, उन लोगों को। तो प्रभुता का अर्थ साथियों आपने देखा यहाँ पर राज्य को स्वतंत्र अधिकार है, यानी कि राज्य को किसी भी विषय पर विधायन यानी कानून बनाने का, बोले तो साथियों क्या है, कानून बनाने की शक्ति है। और वह किसी अन्य राज्य या बाह्य जो शक्ति है उसके नियंत्रण में नहीं रहेगा, उसके अधीन में नहीं है। चाहे आज दुनिया की कितनी भी शक्तिशाली जो संस्थाएं हैं, जिस पर क्या है, उन संस्थाओं को इतना अधिकार दिया गया है कि वो पूरे विश्व की भाई लगभग किसी भी प्रकार की समस्या होती है उसको हैंडल करते हैं। लेकिन साथियों वो किसी भी देश की जो संप्रभुता है उस पर किसी भी प्रकार का, या फिर उस देश की जो भौगोलिक स्थिति है उसमें, या फिर साथियों वहाँ की राजनीतिक या फिर मानव की जो स्वतंत्रता है उनमें किसी भी प्रकार का वो जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं जितनी भी है और जो जितने भी शक्तिशाली देश है, जैसे मान लो कुछ विकसित देश है, कुछ अल्प विकसित है, कुछ विकासशील है, कुछ विकसित है, तो विकसित देश या फिर दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश कभी भी कोई गरीब राष्ट्र को या नया पनप रहा छोटा राष्ट्र जो नया देश भौगोलिक स्थिति छोटा है उस पर किसी भी प्रकार का आक्रमण करके उसको अपने हिसाब से नहीं चला सकते। तो इस प्रकार से वो संप्रभुता का हनन माना जाएगा। अब साथियों यहाँ पर देखते हैं स्वतंत्रता।
स्वतंत्रता सबसे ज़्यादा जरूरी है। जब तक मनुष्य स्वतंत्र नहीं रहेगा तो उसको जिंदा रखने के लिए जो जो चीज़ें ज़रूरी है उसमें स्वतंत्रता भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर साथियों सबसे पहले देख लेते हैं जो हमारी उद्देशिका है, इसी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर दी गई है। तो यहाँ पर साथियों सबसे पहले तो आपने देखा कि हम भारत के लोग हैं, वो भारत को अंगीकृत यानी स्वतंत्रता अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। उद्देशिका में जिन स्वतंत्रताओं का उल्लेख किया गया है, कौन कौन सी स्वतंत्रताएं हैं जिनका उल्लेख हमारी उद्देशिका में या फिर हमारे संविधान की प्रस्तावना में किया गया है, यानी संविधान की जन्म कुंडली में। तो यहाँ पर साथियों अनुच्छेद उन्नीस और अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में स्थान दिया गया है किसको? स्वतंत्रता। कौन कौन सी स्वतंत्रता है, कितने प्रकार की स्वतंत्रताएं होती है, आपको अनुच्छेद उन्नीस से लेकर अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में विस्तार से पढ़ने के लिए मिलेगा। और इतना पढ़ने के लिए मिलेगा कि आपके लिए किसी भी एग्जाम की जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं आपके लिए सफिशिएंट होगा ये माल, स्टडी मटेरियल। इसको पढ़ने के बाद आपको कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं होगी मेरे ख्याल से। अगर आपने अच्छे से वीडियो को देखा, समझा और नोट्स जो हमने दिए हैं, पी डी एफ दी है, उसको अगर रिवीजन बार बार किया तो साथियों आपका गलत नहीं होगा। और करंट अफेयर भी क्लासें साथियों देखते रहा करो साथ साथ में, क्योंकि करंट अफेयर से आपका क्या है ये सब चीज़ें कवर हो जाती है। संविधान की उद्देशिका में स्वतंत्रता का अर्थ केवल नियंत्रण या फिर आधिपत्य में कमी करना नहीं है। यानी स्वतंत्रता का मतलब ये नहीं है कि हम जो मनुष्य पर नियंत्रण लगाते हैं उस पर, या फिर उनकी उद्देशिका में क्या है, इस तरह से नहीं है कि उनको सिर्फ थोड़ा कम कर देना है किसी को, मतलब कोई कानून ऐसा नहीं बनाया गया है कि जिससे थोड़ा बहुत उसको रिलैक्स दे दिया बाकी उसको कंट्रोल में रखा, ऐसा कुछ नहीं है साथियों। बल्कि इसमें क्या है साथियों, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म तथा उपासना की जो स्वतंत्रता है, उस स्वतंत्रता के अधिकार का सकारात्मक संकल्पना भी शामिल की गई है। मतदान में भाग लेना, प्रतिनिधियों को चुनना और निर्वाचन में खड़ा होना, ये नहीं है कि सिर्फ आप सिर्फ वोट ही वोट दे सकते हो, आप चुनाव लड़ भी सकते हो। आप भी अगर चुनाव लड़के आपकी पार्टी अगर आपको प्रधानमंत्री बनाना चाहती है तो आप प्रधानमंत्री भी बन सकते हो। ऐसा नहीं है कि जो पहले बोलते थे ना कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है भाई। आपको चुनाव में भाग लेने का यानी वोट देने का अधिकार है, और वोट देने के साथ साथ अपने जो प्रतिनिधि जो आपको पसंद है, ऐसा नहीं है कि वोट आपको, जैसे वर्तमान समय में मान लो कोई सरकार है एक्स वाई जेड, वो सरकार बोले नहीं हमारे कैंडिडेट खड़े हुए हैं आपको वोट उन्हीं को देना होगा, ऐसा नहीं है साथियों। ये हमारे मूल अधिकार में भी उल्लेख किया गया है, आप जिसको भी चुन सकते हो जो आपको पसंद है उसको। यहाँ कोई तानाशाह वाली बात नहीं है कि आपने बोल दिया कि इसको देना है तो इसी को, नहीं, आपकी इच्छा के अनुसार आप अपने वोट का प्रयोग कर सकते हो, प्रतिनिधियों को चुन सकते हो, यानी जो आपको अच्छा लग रहा है उसको चुन सकते हो। निर्वाचन में आप खुद खड़े हो सकते हो कि भाई नहीं ये मेरे को कोई पसंद नहीं है, मैं तो खुद चुनाव लड़ूंगा और मैं खुद देश के विकास में अपनी भूमिका अदा करूंगा, वो भी आप कर सकते हो। उसके बाद में साथियों यहाँ पर सार्वजनिक पद पर नियुक्त करने का भी अधिकार है आपको, आप किसी भी सार्वजनिक पद पर भी नियुक्ति आपकी की जा सकती है। सरकारी नीतियों की आलोचना करना इत्यादि राजनीतिक स्वतंत्रताएं हैं, यानी आप सरकार के कोई भी कदम जो आपको लगे कि ये सरकार का उद्देश्य, जो ये नियम है, ये संविधान का जो प्रमुख उद्देश्य है उसको प्रभावित करता है, और उससे क्या होगा, देश की जितनी भी एकता, अखंडता और स्वतंत्रता जो आम नागरिक की है वो प्रभावित होती है, तो उस सभी की आलोचना करने का आपको अधिकार किस में दिया गया है साथियों, भारतीय संविधान में दिया गया है। न्याय के बारे में देख लेते हैं साथियों यहाँ पर। तो सबसे पहले साथियों यहाँ पर न्याय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं साथियों। अगर न्याय आपको नहीं मिलेगा तो स्वतंत्रता आपकी धरी की धरी रह जाएगी, ठीक है, इसलिए आपको न्याय के बारे में जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहले साथियों यहाँ पर न्याय की स्वतंत्रता और रक्षा के लिए भारतीय संविधान निर्माताओं ने, जो संविधान का निर्माण कर रहे थे, उन्होंने क्या किया साथियों, न्यायपालिका की स्वतंत्रता पर विशेष जोर दिया। क्यों? अगर न्यायपालिका स्वतंत्र नहीं है और उस पर हमारी संसद का प्रभुत्व अगर आ जाए और कठपुतली बनकर न्यायपालिका संविधान की ये जो लोकसभा और राज्यसभा में जो सदस्य उनके अधीन अगर ये चली जाए, प्रधानमंत्री के सहारे पर अगर ये न्यायपालिका नाचने लग जाए, तो उससे क्या होगा साथियों, न्याय निष्पक्ष रूप से नहीं मिल पाएगा। इसलिए साथियों क्या है, यहाँ पर हमारे जो संविधान निर्माता थे उन्होंने बोला भाई हमें न्यायपालिका को एकदम स्वतंत्र रखना है, उस पर किसी भी प्रकार का दबाव हमारी राज्यसभा या लोकसभा के द्वारा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर न्यायपालिका की स्वतंत्रता पर विशेष जोर दिया गया है और उसका उल्लेख प्रस्तावना में भी आपको मिलता है। प्रस्तावना में सभी नागरिकों को न्याय का आश्वासन दिया गया है और न्याय शब्द है साथियों, इसका मतलब क्या है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि व्यक्तियों के परस्पर हितों और समूह के परस्पर हितों के बीच एवं व्यक्तियों तथा समूह के बीच जो हित होते हैं उनके बीच सामंजस्य स्थापित करना न्याय का प्रमुख काम है। यानी साथियों न्यायपालिका की यहाँ पर हमारे जीवन में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। अब साथियों आपके दिमाग में एक चीज आनी चाहिए कि न्याय कितने प्रकार के होते हैं और इनमें से सबसे पहला तो साथियों ये सामाजिक न्याय है, वो भी न्याय के अधीन ही आता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं साथियों सामाजिक न्याय का मतलब क्या होता है प्रस्तावना और भारतीय संविधान के अनुसार। तो सबसे पहले साथियों यहाँ पर कि मानव मानव के बीच, यानी दो मनुष्यों के बीच में जाति के वर्ण के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए, ये सामाजिक न्याय है। मतलब किसी भी प्रकार का ऐसा ऊंच नीच या फिर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। प्रत्येक नागरिक को उन्नति के पर्याप्त अवसर मिलने चाहिए। अब साथियों भारत में जैसे मान लो आई ए एस I P S का एग्जाम होता है, आप तैयारी कर रहे होंगे, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो शायद हो सकता है आप भी आई ए एस I P S की तैयारी कर रहे होंगे। अब साथियों अगर संविधान में ऐसा उल्लेख कर दिया जाए कि सिर्फ आई ए एस का एग्जाम वही व्यक्ति दे पाएंगे जो जनरल में, तो आपके लिए सामाजिक न्याय नहीं है। या फिर साथियों ऐसा कर दिया जाए कि जो पहले से संसद में जो चाहे राज्यसभा सदस्य है, लोकसभा सदस्य है, उन्हीं के जो परिवार के सदस्य या रिलेटिव है वही सिर्फ आई ए एस बन सकते हैं। अगर इस प्रकार का प्रतिबंध लगा दिया जाए तो साथियों आपको सामाजिक न्याय नहीं मिल पाएगा। इसलिए साथियों इस प्रकार का सामाजिक न्याय से संबंधित यहाँ पर प्रस्तावना में उल्लेख किया गया है कि मानव से मानव के बीच में किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, न जाति से संबंधित न धर्म से संबंधित। हाँ, कुछ अपवाद जरूर है, जैसे मान लो आरक्षण है या कुछ और है, जैसे मान लो जैसे जो अपने होते हैं ना वो क्या बोलते हैं उनको, ट्राइबल समूह जितने भी है, या फिर ऐसी कम्युनिटी जिसको रियल में कुछ अलग से सामान लाने के लिए उनको अधिकार दिए जाते हैं अलग से, ताकि वो कम से कम है वो उस लेवल को हासिल कर सकें जो दूसरों ने कर रखा है। तो इसलिए साथियों ये काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। अब साथियों यहाँ पर आगे हम जानकारी लेते हैं, वो है आपकी राजनीतिक न्याय। ये राजनीतिक न्याय क्या है इसका मतलब देख लेते हैं साथियों। राज्य के अंतर्गत सभी नागरिकों को समान रूप से नागरिक एवं राजनीतिक अधिकार प्राप्त होने चाहिए। अब राजनीतिक अधिकार में साथियों मैंने आपको बताया था कौन कौन से, अब वोट देने का अधिकार है, आपको चुनाव खुद लड़ने का अधिकार है, अपना प्रतिनिधित्व करने का, ये सारी जानकारी साथियों आपको मिल जाएगी पी डी एफ रिवीजन के लिए। तो आर्थिक न्याय देख लेते हैं साथियों, आर्थिक न्याय का क्या मतलब होता है वो भी हम जानकारी ले लेते हैं। तो साथियों आर्थिक न्याय ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्याय है। आपको राजनीतिक न्याय, सामाजिक न्याय और आर्थिक न्याय, अगर तीनों में से एक को लुप्त कर दिया जाए, मान लो आपको राजनीतिक न्याय दे दिया जाए और सामाजिक न्याय को छीन लिया जाए, तब भी कोई महत्व नहीं रहेगा। और आर्थिक न्याय काफ़ी महत्वपूर्ण है साथियों। जैसे मान लो हम रोटी बनाते हैं घर में खाने के लिए, तो उसको बनाने के लिए आटा भी चाहिए। खाली आटा होगा और आपको पानी नहीं दिया जाए तो रोटी नहीं बना सकते सूखे आटे से आप, ठीक है, क्योंकि उसको। और उसके बाद साथियों अगर आपको मान लीजिए आटा भी दे दिया जाए, पानी भी दे दिया जाए और आग नहीं दी जाए, गैस ना दी जाए सेकने के लिए, बोला ठीक है अब बना लो, तो आप आटे को पानी में तो घोल लोगे, लेकिन साथियों वो कच्चा रहेगा। इसलिए साथियों इतना महत्वपूर्ण होता है ये न्याय, चाहे वो राजनीतिक न्याय हो, सामाजिक न्याय हो या आर्थिक न्याय हो, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आर्थिक न्याय का क्या मतलब होता है साथियों, यहाँ पर उत्पादन एवं वितरण के साधनों का न्यायोचित वितरण हो, ऐसा हमारे संविधान की प्रस्तावना में उल्लेख किया गया है हो। और साथियों यहाँ पर धन संपदा का केवल कुछ ही भाग जो कुछ लोगों के हाथ में केंद्रित न होकर, केंद्रीकरण नहीं होना चाहिए, यानी विकेंद्रीकरण होना चाहिए। बाकी साथियों आप सबको पता है, देश में आप रहते हो और जागरूक नागरिक होने के नाते आपको पता है कि ये जो आर्थिक न्याय है वो कितना वर्तमान समय में प्रभावी है। तो आप कितने संतुष्ट हैं साथियों आर्थिक न्याय से, आप कमेंट करके जरूर लिखिएगा। अब साथियों यहाँ पर देख लेते हैं प्रस्तावना के जो मौजूदा दर्शन है प्रमुख, उसमें समानता से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम समानता, तो साथियों यहाँ पर समानता का मतलब और इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं जो कि हमारे लिए एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले साथियों समानता का मतलब देख लेते हैं। अपने व्यक्तित्व के अच्छे से विकास करने के लिए, यानी अपने व्यक्तित्व को अच्छे से विकास करने के लिए मनुष्य को क्या है, समानता मिलनी चाहिए। तो विकास करने के लिए हर एक मनुष्य को समान अवसर उपलब्ध कराना होगा भारत को, तब जाकर क्या है साथियों प्रत्येक नागरिक है उसको समानता का जो अधिकार है वो मिल सकेगा। यानी अगर जैसे मान लो कुछ तो ठीक है, जैसे योग्यता से संबंधित है, जैसे कोई एग्जाम दे करके जॉब हासिल करना चाहता है तो उसके लिए एक निश्चित कर दिया कि भाई इतनी पढ़ाई के बाद में आप इस जॉब में अप्लाई कर सकते हो, लेकिन वहाँ पर जाति विशेष, धर्म विशेष या इससे संबंधित कोई नहीं होना चाहिए कि इसमें सिर्फ हिंदू बैठ सकते हैं, मुस्लिम बैठ सकते हैं या ईसाई, सिख, कोई भी, मतलब एक धर्म के लिए नहीं खोलना चाहिए। हाँ, सभी का समान स्तर होना चाहिए कि हाँ दसवीं पास है तो सभी दसवीं पास उसमें फॉर्म भर सकते हैं, बारहवीं पास है तो बारहवीं पास सभी भर सकते हैं। ऐसा नहीं कि ओ बी सी के लिए आठवीं पास कर दे, एस सी के लिए पाँचवीं पास कर दे, इस प्रकार का नहीं होना चाहिए। समानता का मतलब ये है। व्यक्तित्व का विकास करने के लिए मनुष्य को इस प्रकार के अवसर उपलब्ध करवाना हमारी सरकार का एक कर्तव्य है। सभी नागरिकों को देश के समान विधान में समान भाग में मिलना चाहिए। उसके बाद में साथियों समान श्रम एवं योग्यता, समान योग्यता के लिए वेतन भी समान होना चाहिए। साथ ही साथ क्या होना चाहिए साथियों, इसके साथ ही किसी भी एक व्यक्ति या एक वर्ग विशेष के लिए दूसरे व्यक्तियों अथवा वर्ग के शोषण करने का अधिकार नहीं होना चाहिए। यानी किसी भी व्यक्ति विशेष को या धर्म विशेष को या फिर आपका कहें तो समाज विशेष को, किसी भी व्यक्ति को ऐसा अधिकार प्राप्त नहीं होना चाहिए जिससे कि आम आदमी का शोषण वो कर सके। इस प्रकार का अधिकार भाई किसी को नहीं मिलना चाहिए। उसके बाद में साथियों हम यहाँ पर देखेंगे तो वो है भारतीय संविधान की नज़र में सार्वजनिक स्थानों में प्रवेश करने और उसके साथ में साथियों यहाँ पर क्या है, लोक नियोजन के विषय में जो कि है यहाँ पर धर्म, मूल वंश, स्त्री पुरुष या फिर जन्म स्थान के आधार पर एक व्यक्ति और दूसरे व्यक्ति के बीच में कोई भेद नहीं होगा, ऐसा प्रावधान समानता में किया गया है। अब साथियों समानता के बाद हम देखते हैं यहाँ पर प्रस्तावना में मौजूद जो दर्शन है पंथ निरपेक्ष राज्य, तो यहाँ पर हम जानकारी लेंगे पंथ निरपेक्ष राज्य से संबंधित। साथियों इनका पी डी एफ अगर आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ें और रिवीजन करते रहिए बार बार, बस हमारा यही कहना ताकि आप भी सफल हो और आप जो अपना बहुमूल्य समय हमें दे रहे हो इस वीडियो को देखने के लिए, तो आपका भी वहाँ पर क्या है एग्जाम में अच्छा सा सफलता मिल जाए या फिर अच्छा प्रदर्शन रहे। पंथ निरपेक्ष राज्य के बारे में जानकारी लेते हैं। यहाँ पर इसका मतलब देख लेते हैं सबसे पहले कि पंथ निरपेक्ष का मतलब क्या होता है। यहाँ पर साथियों हम अभी तक यहाँ कहाँ पहुँचे, पंथ निरपेक्ष उद्देशिका की जो व्याख्या हम कर रहे हैं उसमें साथियों आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले हमने देखा हम भारत के लोग, उसके बाद में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी का मतलब देख लिया, पंथ निरपेक्ष, तो इससे संबंधित अब जानकारी लेते हैं। सबसे पहले साथियों यहाँ पर आप देखिए पंथ निरपेक्ष क्या है साथियों? अलग अलग मतों को मानने वाले भारत के जो लोग हैं उन भारतीय लोगों की एकता और उनमें बंधुत्व की जो भावना है उसको बनाए रखने के लिए संविधान में पंथ निरपेक्ष राज्य का आदर्श रखा गया है। यहाँ पर साथियों धर्म निरपेक्ष यानी राज्य किसी धर्म के किसी भी धार्मिक कर्तव्य या त्योहार जो इत्यादि होते हैं उनमें सहभागी नहीं होगा, दूरी बनाए रखेगा। पंथ निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष का मतलब समझ गए आप, और पंथ निरपेक्ष का मतलब होता है राज्य किसी पंथ विशेष के साथ भेदभाव नहीं करेगा, जबकि सभी पंथों को, सभी धर्मों को समान मानेगा, बराबर सुविधाएं देगा। तो ये इससे संबंधित है जानकारी साथियों। आपको पी डी एफ चाहिए तो यहाँ पर पंथ निरपेक्षवाद से संबंधित संपूर्ण जानकारी इस साइड में दी गई है, और इधर आपको भारतीय संविधान में जो धर्म निरपेक्षवाद है उससे संबंधित भी जानकारी दी गई है। यहाँ पर साथियों हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं जो कि है बयालीसवें संविधान संशोधन से संबंधित। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था साथियों? उन्नीस सौ छिहत्तर में। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था। तो साथियों क्या आपको पता है कि ये बयालीसवां संविधान संशोधन जब हुआ था उसमें भारत का प्रधानमंत्री कौन था? नंबर एक बात। और दूसरी बात आपसे ये पूछा जा सकता है कि प्रस्तावना में सबसे पहले कौन सा संशोधन हुआ था, कब हुआ था, इससे संबंधित भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसका मतलब ये है कि साथियों जो कि राज्य सभी मतों के समान रूप से रक्षा करेगा और स्वयं किसी भी मत यानी जो धर्म विशेष है उसके लिए धर्म के रूप में नहीं मानेगा। पंथ निरपेक्षता संविधान के आधारित लक्षणों में से एक है, ये काफी महत्वपूर्ण है साथियों। अब हम देखते हैं यहाँ पर समाजवाद। अब साथियों समाजवाद में सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए, इसका मतलब हम समझ लेते हैं समाजवाद का कि समाजवादी शब्द मूल उद्देशिका में शामिल नहीं था, बल्कि क्या है इसे बाद में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया। कब जोड़ा गया साथियों? वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा क्या किया जाता है, संविधान में उद्देशिका जो है उसमें ये शामिल किया जाता है समाजवाद। समाजवाद का अर्थ समझ लेते हैं साथियों, ये है कि ऐसी व्यवस्था जिसमें उत्पादन के मुख्य साधन जो कि होते हैं, जिसमें पूंजी, संपत्ति या जमीन इत्यादि में क्या है, सार्वजनिक स्वामित्व या नियंत्रण के साथ साथ वितरण के समतुल्य सामंजस्य होना चाहिए। इसके तात्पर्य, इसका क्या तात्पर्य है साथियों, ये है कि ये नहीं है कि भारतीय संविधान निजी संपत्ति के उन्मूलन में विश्वास रखता है, बल्कि ये उस पर कुछ प्रतिबंध लगाता है जिससे क्या होता है साथियों, इसका उपयोग राष्ट्र हित में किया जा सके। ये था साथियों आपका समाजवाद। अब साथियों समाजवाद से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं। अब साथियों इस प्रकार की पुस्तक का पी डी एफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। समाजवाद, तो साथियों समाजवाद में यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। साथियों यहाँ पर है आर्थिक क्षेत्र में राज्य का बढ़ता हस्तक्षेप और भागीदारी वर्तमान सदी का एक विशेष उपलक्षण है। समानता जो साथियों है उसके बाद में हमने यहाँ पर समाजवाद पर आए हैं। तो यहाँ पर सामान्यतया साथियों इसको क्या है, राज्य की प्रकृति पर समाजवाद का प्रभाव माना जाता है। भारतीय संविधान में किए गए अनेकों जो संशोधन है उन संशोधनों से साथियों क्या है, स्पष्ट होता है कि इसकी प्रगति की दिशा लोकतांत्रिक नहीं बल्कि सामाजिक आदर्शों की ओर उन्मुख है और इसी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए संशोधन किए जाते रहे हैं। तो ये साथियों इससे संबंधित है। अब साथियों हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं बंधुता से संबंधित। तो बंधुता का मतलब क्या होता है साथियों, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी सबसे पहले लेते हैं। यहाँ पर है सर्वमान्य नागरिकता से संबंध। साथियों उपबंध का उद्देश्य भारतीय बंधुत्व की भावना को मजबूत करना और एक मजबूत लोकतंत्र का निर्माण करना है। सभी लोगों के बीच बंधुत्व की भावना उत्पन्न नहीं होगी तो साथियों क्या होगा, भारतीय लोकतंत्र कमजोर हो सकता है। इसलिए बंधुत्व बहुत ही ज्यादा जरूरी है साथियों यहाँ पर। और ये भावना होनी चाहिए कि हम सभी लोग एक ही भूमि के, एक ही मातृभूमि के पुत्र है, यानी हम सभी आपस में क्या है, भाई भाई है। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे ये भारत जैसे देश के लिए और भी आवश्यक है, क्योंकि साथियों यहाँ पर विभिन्न मूल वंश और धर्म, भाषा और संस्कृति वाले लोग रहते हैं। यहाँ पर साथियों भारत में क्या है, अलग अलग धर्म के लोग, अलग अलग मूल वंश के लोग, अलग अलग भाषा बोलने वाले, अलग अलग सभ्यता, संस्कृति और कल्चर वाले भारतीय सभी एक हो, इसलिए ये बंधुत्व ज़्यादा जरूरी है, बंधुता। अब साथियों बंधुता का कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी जो एग्जाम की दृष्टि से आपको होना चाहिए वो देख लेते हैं। यहाँ पर बंधुता एक वैश्विक पक्ष है जो कि साथियों विश्व बंधुत्व की संकल्पना वसुधैव कुटुंब के प्राचीन भारतीय आदर्श की ओर ले जाता है। उन स्थानों में जहां संविधान की भाषा स्पष्ट है, अस्पष्ट है, वहां पर क्या है साथियों, व्याख्या के लिए प्रस्तावना में दिए गए दर्शन का सहारा लिया जाता है। प्रस्तावना संविधान का भाग है। मौलिक अधिकार तथा नीति निर्देशक तत्वों पर क्या है साथियों, इन पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम आगे आने वाले समय में मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों पर लेंगे। और निर्देशक तत्वों की परिधि निर्धारण करने के लिए साथियों इसका उपयोग किया जा सकता है। संवैधानिक जो प्रावधान है उन प्रावधानों को स्पष्टीकरण के लिए साथियों इसका उपयोग किया जा सकता है। अब साथियों इसके लिए आप यहाँ पर पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन कर लो। प्रस्तावना प्रस्तावना में साथियों यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे, प्रस्तावना में साथियों यहाँ पर है प्रस्तावना भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न और उसके साथ समाजवादी पंथ निरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणराज्य घोषित करती है। इसलिए एक अच्छा संविधान ही राष्ट्र की पूरी तरह से क्या है साथियों, उस राष्ट्र के विकास में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान इसका रहता है और सहायता दे सकता है वो। उसके बाद में साथियों जिसे उस देश की जनता ने खुद बनाया है और फिर देश की संविधान निर्मात्री जो सभा है उसके अनुभव से उसका निर्माण किया गया है और संविधान निर्मात्री सभा द्वारा संविधान निर्माण स्वतंत्र राष्ट्र का लक्षण है। ये साथियों आपने देखा। ये पूरी जानकारी अगर साथियों आपको अच्छी लगती है तो आप इसकी पीडीएफ अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर कीजिए। वीडियो अगर पसंद आया साथियों, अपने विचार बहुमूल्य जो भी विचार है आपको अगर अच्छा लगता है तो जो जैसा लगता है वैसा आप लिख के ज़रूर हम तक भेजिए। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में एक नए जोश नई उम्मीद के साथ। तब तक धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।